अम्बेटकर ऐसे अकेले नेता हैं जिनसे आज के नेता वाकई डरते हैं उनकी हर बात को इस तरह से पेश करते हैं या सुनते हैं जैसे कुछ हो जाए चुनौती नहीं देनी है अब दूसरा प्रसंग जिसमें गांधी जी से अम्बेटकर पूछते हैं कि कॉंग्रेस हमारे आंदोलन का विरोध क्यों करती है और मुझे देश द्रोही क्यों करते हैं देश द्रोही से याद आया हमें तो लगा कि आज कल ही शुरू हुआ है लेकिन इसका इतियास देखिये कहां कहां है इसके जवाब में गांधी कहते हैं कि आप सबसे बड़े देश बगते हैं तब कि बंबई विधान सभा में बोलते हैं डॉक्टर अमबेटकर कहते हैं ये ऐसार दारापूरी साहब ने हस्तक्षेव.com पे लिखा है अमबेटकर कहते हैं कि मुझे अक्सर गलत समझा गया है इसमें कोई संदे नहीं होना चाहिए कि मैं अपने देश को प्यार करता हूँ लेकिन मैं इस देश के लोगों को यह भी साथ साथ बता देना चाहता हूँ कि मेरी एक और निष्ठा भी है जिसके लिए मैं प्रतिबध हूँ यह निष्ठा है अस्पृष्य समुदाय के प्रती जिसमें मैंने जन्म लिया है और मैं इस सदन में पूर्जोर कहना चाहता हूँ कि जब कभी देश के हिद और अस्पृष्यों के हिद के बीच तकराव होगा तो मैं अस्पृष्यों के हिद को तरजी दूँगा अगर कोई आतिताई बहुमत देश के नाम पर बोलता है तो मैं उसका समर्थन नहीं करूँगा मैं किसी पार्टी का समर्थन सिर्फ इसलिए नहीं करूंगा कि वो पार्टी देश के नाम पर बोल रही है जो यहां हो और जो यहां नहीं है सब मेरी भूमिका को समझ ले मेरे अपने हित और देश के हित से तक्राव होगा तो मैं देश हित को तरजी दूँगा लेकिन अगर देश के हित और दलित वर्गों के हित के साथ तक्राव होगा तो मैं दलितों के हित को तरजी दूँगा सोचिए आज तो पार्टी वों में दलित निता अपने हितों को छोड़ देते हैं पार्टी निस्ठा के चलते हैं लेकिन डॉक्तर भीमराओं अम्बेटकर क्या कह रहे हैं थे?